हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आज मैं Arbi ke pakode बनाने जा रही हूँ। उसके लिए मैंने दो प्याज, पाँच छः लहसुन की कलियाँ, दो मिर्च, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक। अब इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। और एक चम्मच अजवाइन, दो चम्मच अमचूर पाउडर, आधा बाउल चावल आटा, एक बाउल बेसन। अब हम इसको इसमें मिक्स कर देंगे। ये एक चम्मच अजवाइन है और एक बाउल बेसन और ये चावल का आटा है। चावल का आटा डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और ये पकौड़े गर्म होती है इसकी तसीर, इसलिए इसमें हमने चावल का आटा डाला और दो चम्मच अमचूर पाउडर और ये जीरा पाउडर है और ये धनिया पाउडर। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। हमने ये पेस्ट ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। इसको अच्छे से मिक्स करते करते फिर इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे। अभी हम थोड़ा सा पानी और डाल देंगे इसमें। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद ये पैटर्न तैयार हो चुका है। अब हम एक Arbi का पत्ता रख देंगे नीचे और ये मसाला पूरे इसमें पत्ते में लगा लेंगे। और जो ये ऊपर से डंठल होते हैं ना Arbi के, उसको निकाल लें, नहीं तो जब हम फोल्ड करेंगे तो ये पत्ते टूट सकता है पत्ता। अब इसको पूरे अच्छे तरीके से लगा लें और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होते हैं। आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। इस पे अच्छे से लगाते हुए ये पूरा तैयार हो चुका है एक Arbi का पत्ता। अब हम इसके ऊपर दूसरा पत्ता रखेंगे। अब हम ये दूसरी साइड रखेंगे। पहले हमने ऊपर वाली साइड रखा था ना, अब इसको नीचे वाली साइड रखेंगे। अब इसको भी अच्छे से लगा लेंगे, इसके ऊपर भी मसाला हम अच्छे से। और ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होते हैं। इसका भी डंठल निकाल लें, सभी पत्तों के आप डंठल निकाल लें, मैंने पहले ही निकाल लिए हुए थे।
इसमें अमचूर पाउडर थोड़ा दो चम्मच, अगर आप ज़्यादा खाना चाहते हैं, जैसे ज़्यादा टेस्टी तो इसमें आप इमली का पानी भी डाल सकते हैं थोड़ा सा। उसकी वजह से जो गले में खराश होती है ना, ये अरबी के पकौड़े खा के वो नहीं होगी। अभी हम इसको एक साइड से फोल्ड कर देंगे। इसके ऊपर भी हम वो बेसन लगा लेंगे, मसाला, बेसन वाला। अब हम इसको दूसरी साइड से फोल्ड कर देंगे। इसको अच्छे तरीके से टाइट करके फोल्ड करें, नहीं तो ये खुल भी सकते हैं और पत्ते फट भी जाते हैं ना बीच में। अब इसको अच्छे से फोल्ड कर दें। इसी तरीके से आप बना सकते हैं। पाँच पत्तों के मतलब उसके अच्छे बनते हैं। इसी तरीके से मैंने दो और बना लिए मैंने तीन बना लिए अब मैंने यहाँ पे एक डब्बा रख दिया है, उसमें पानी डाल दिया हुआ है और ऊपर से स्टैंड डाल दिया है। उसके ऊपर एक प्लेट रख दी, उसके ऊपर तेल लगा दिया, फिर उसके ऊपर ये रख दिए थे। अब ये निकाल लिए हैं, ये अच्छे से पक के तैयार हो चुके हैं। अब इसको ठंडा होने के बाद गोल गोल पीस में काट लेंगे। इसको मैं डीप फ्राई नहीं करूँगी, इसके लिए मैं एक पैन रख दिया पैन में ऑयल लगा दिए अच्छे से इसको ऑयल लगा लें पूरे पैन को। अब जो मैंने वो पीस कट किए हुए हैं अरबी के पकौड़ों के, अब वो लगा देंगे, अब वो डाल देंगे इसमें। अब इसको अच्छे से फ्राई होने देंगे। इसके ऊपर भी हम तेल लगा देंगे, फिर दोनों साइड इसको, दोनों साइड इसके तेल लगा देंगे अच्छे से। कोई कोई डीप फ्राई खाना पसंद करता है, कोई ऐसी, इसलिए मैंने ऐसे ही फ्राई किए हैं ये। अब ये मैं दूसरी बार कर रही हूँ फ्राई, और ये बनके तैयार हो चुके हैं। आप भी अपने घर में ज़रूर बनाएँ और ज़रूर बनाएँ इसको और बताएँ कि कैसे बने हैं ये। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएँ और धन्यवाद।